निश्चित तौर पे मजबूत होगी। इसी वजह से ये डर रहे हैं कि एक काबिल व्यक्ति अध्यक्ष बन रहा। नड्डा साहब के बारे में मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि जब तक नड्डा साहब अध्यक्ष नहीं बने थे तब तक नड्डा साहब को कोई नहीं जानता था कि जेपी नड्डा कौन है। इवन BJP के लीडर्स भी ये कह रहे हैं कि Congress ही ठीक थी, Congress सबको साथ लेके चलती थी, Congress सामूहिक विकास की बात करती थी। अरविंद केजरीवाल जी देखिए फिर से संयोजक बन गए। जब से आम आदमी पार्टी का जन्म हुआ है तब से केजरीवाल साहब ही उसके संयोजक हैं, वही उसके सर्वे सर्वा हैं, वहाँ नहीं बदल रहे हैं। वाजपेयी जी ने पेंशन ख़त्म कर दी, अब मोदी जी हैं, मोदी जी क्या कर रहे हैं, मोदी जी नौकरियाँ ख़त्म कर रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit Yadav, आप देख रहे हैं Janta Janna Chahti hai The Tsunami पर, और Congress मुख्यालय में इस समय मौजूद हूँ। 24 साल बाद गैर गांधी Congress अध्यक्ष मिला है Mallikarjun Kharge, और इतिहास में नाम दर्ज हो गया क्योंकि जिस पार्टी, Congress पार्टी जो आज़ादी से पहले की पार्टी रही, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जिसके अध्यक्ष रहे एक समय पर, उसका अध्यक्ष बनना किसी के लिए भी गर्व की बात होगी। लेकिन सवाल अब यहाँ है कि 2024 में चुनाव है और Rahul Gandhi अपनी भारत जोड़ो यात्रा पर हैं, उसके बाद Congress का अध्यक्ष आना, तो क्या फ़ायदा सर इससे होने वाला है?
देखिए, निश्चित तौर पे जो बदलाव है वो प्रकृति का नियम होता है, सतत बदलाव होते रहने चाहिए। और जिस तरीके से चाहे आप मान लीजिए जनता का या Congress पार्टी में जो वर्कर्स थे, जो कार्यकर्ता था, वो भी चाहता था कि एक अध्यक्ष हो और अध्यक्ष एक बहुत बड़े ऐसे तबके का हो जिस तबके को देश की जनता ने हमेशा अनदेखा किया है। अपने आप में बहुत बड़ी बात है जहां भारतीय जनता पार्टी और तमाम दल जो पूरे भारत को साथ लेने की बात करते हैं और दलित, शोषित, वंचित वर्ग की अवहेलना करते हैं, तो वहां Congress पार्टी ने एक दलित चेहरे को और ऐसे तजुर्बेकार व्यक्ति को अध्यक्ष पद चुना है, अध्यक्ष चुना है जो छात्र राजनीति से आगे आया, आठ बार विधायक रहे, सांसद रहे, आठ नौ मरतबा मंत्री भी रहे और इस समय नेता प्रतिपक्ष है राज्यसभा में। इनका लंबा अच्छा खासा तजुर्बा है। कई बार हालांकि मेरे साथ BJP के जो साथी हैं वो तंज कस देते हैं कि एक अच्छे अस्सी साल के व्यक्ति को आपने अध्यक्ष बनाया है और वो क्या करेंगे। तो मैं ऐसे लोगों को बोलना चाह रहा हूं कि जिन लोगों के यहाँ बुज़ुर्गों की कद्र नहीं होती है, क्योंकि BJP में आप देखो सत्तर बहत्तर के बाद कोई भी लीडर होता है तो उसको एकदम से क्या कहते हैं कि वो कहते हैं ना, वो दूध में से मक्खी की तरह फेंक दिया जाता है, चाहे वो आपके आडवाणी साहब हों, चाहे मुरली मनोहर जोशी जी हों। तो ये उनका कल्चर है, उनके यहाँ बुजुर्गों का सम्मान नहीं होता है। जबकि हमारे पार्टी का हमेशा से एक जो है संदेश रहा है आम जनता के लिए और एक मान लीजिए कि एक संस्कार रहा है कि हम हमेशा बुजुर्गों का सम्मान करते हैं। जैसे एक घर में माता पिता की और जो बुजुर्ग होता है उसकी सलाह ली जाती है और उसके आज्ञा का पालन किया जाता है। तो उसी तरीके से हमें पूरी उम्मीद है कि एक तजुर्बेकार व्यक्ति और एक ऐसे परिवेश से आया व्यक्ति जिसने छात्र राजनीति से और साधारण परिवार परिवेश से आए व्यक्ति जब Congress के अध्यक्ष बनेंगे तो निश्चित तौर से जो दलित शोषित वंचित समाज है, जिसकी संख्या इस समय देश में सत्तर फीसदी के आसपास है, तकरीबन सत्तर पिछहत्तर फीसदी, तो जनता के अंदर एक अच्छा संदेश जा रहा है। और आज जो तमाम मीडिया चैनल जो दिखा रहे हैं और जो जनता के रुझान आ रहे हैं, तो उससे आप साफ तौर पे समझ लीजिए कि एक पॉजिटिव जो कहते हैं ना, एक सकारात्मक ऊर्जा, वो अब पार्टी को मिल रही है।
अच्छा, आप दलित चेहरे की बात करें तो उसी दलित वोट बैंक को ध्यान में रखते हुए ये कदम लिया गया है क्या?
नहीं, वोट बैंक नहीं। देखिए, वोट बैंक की राजनीति Congress पार्टी हमारी पार्टी नहीं करती है। वोट बैंक की राजनीति हमेशा भारतीय जनता पार्टी करती है। BJP ने प्रेसिडेंट बनाए दलित, लेकिन उनको पावर क्या दी सबको पता है। मोदी जी उनको बिल्कुल साइड कर देते थे और फोटो में आप अपने फ्रेम में पहले रहते थे। इस समय एक आदिवासी जो महिला है उनको इन्होंने राष्ट्रपति बना रखा है, लेकिन उनके हाथ में कितनी पावर दे रखी है। सिर्फ जो BJP का जो चरित्र है वो इस तरह का है कि ये लोग वोट बैंक को साधने के लिए कि कहाँ पे दलित हमसे पिछड़ रहा है या उखड़ रहा है। पिछली बार दलित वोट इनसे नाराज हो रहा था, दलित प्रधानमंत्री राष्ट्रपति बना दिया। इस बार इनको चूंकि आगे जो चुनाव होने उसमें आदिवासी वोट जो है वो बहुत मायने डालेगा। चाहे आप गुजरात का चुनाव देख लो, हिमाचल का चुनाव देख लो, अब छत्तीसगढ़ का चुनाव होगा, फिर झारखंड का चुनाव होगा, मध्य प्रदेश का चुनाव होगा, तो तमाम जगह पे आदिवासी जनता है, तो उनको मद्देनज़र रख के इन्होंने एक चेहरा दिया है। अब देखने वाली बात यह है, अब जो आप Congress के परिप्रेक्ष्य में कह रहे हैं, तो यहाँ हमने उनको फुल टाइम, और ये गांधी परिवार ने और जो सीनियर लीडर्स ने सबने बोल दिया है कि अब जो बड़े निर्णय होंगे, जो एक महीने से काफ़ी डिसीजंस थे जो लेने थे सोनिया मैडम को, तो उन्होंने बोल दिया था स्पष्ट रूप से कि जो नया अध्यक्ष आएगा वो ही बड़े निर्णय लेगा। तो निश्चित तौर पे साफ संकेत है और अपने आप में एक Congress पार्टी का अध्यक्ष बनना ही अपने आप में गौरव की बात है कि जहाँ पे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग, सरदार पटेल जैसे लोग Congress पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं और बाबू जगजीवन राम के बाद दूसरे अध्यक्ष ऐसे रहे हैं जो एक दलित चेहरा बनाया गया, तो अपने आप में बड़ी बात है। और दूसरी बात यह है कि ऐसे लोग आक्षेप लगा रहे हैं जिनके यहाँ एक जाति विशेष के लोग संघ प्रमुख रहते हैं। आप आरएसएस को देख लीजिए, आरएसएस में सिर्फ जो नागपाव नागपुर के जो चितपावन और जो कोंकणी ब्राह्मण है, सिर्फ वही आज संघ प्रमुख बन सकते हैं। वो लोग Congress के ऊपर टीका टिप्पणी कर रहे हैं कि साहब ये दलित वोट बैंक साधने के लिए कर रहे हैं, तो आप भी आरएसएस का प्रमुख किसी दलित को या ओबीसी को बना दीजिए।
इसका फ़ायदा तो मिलेगा ही ना, लेकिन फ़ायदा तो इसका मिलेगा ही, लेकिन।
जी नहीं, फ़ायदा मिलना चाहिए निश्चित तौर पे। देखिए, जो मान लो दलित अध्यक्ष बन गया है तो दलितों को एक, एक देखिए एक सॉफ्ट कॉर्नर हो जाता है, ठीक है भाई अब हमारा अध्यक्ष है तो वो आता है, जनता वो मिलता है। उत्तर प्रदेश में भी एक दलित चेहरा लाए हैं, तो उसके पीछे वजह यही है कि Congress का जो कोर वोटर था वो दलित माना जाता था। जो दलित और पिछड़े लोग जो जातियां थी वो Congress का कोर वोटर माना जाता था।
अच्छा, कई लोग खड़गे साहब क्या बता रहे हैं कि दलितों के अंदर इसका वो आएगा, प्रभाव पड़ेगा। कई लोग खड़गे साहब का कोई नेगेटिव पॉइंट भी बता रहे हैं कि उतनी लोकप्रियता नहीं है, जन नेता नहीं है, क्या फ़ायदा होगा इस चीज़ से?
आप एक चीज़ देख लीजिए, कोई व्यक्ति अगर आठ बार नौ बार एमएलए रहा हो, आठ बार सांसद रहा हो, फिर आप कैसे कह सकते हैं कि उनकी लोकप्रियता नहीं है? अगर वो लोकप्रिय नहीं है तो विधायक सांसद मंत्री बनते। हाँ, नड्डा साहब के बारे में मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि जब तक नड्डा साहब अध्यक्ष नहीं बने थे तब तक नड्डा साहब को कोई नहीं जानता था कि जेपी नड्डा कौन है। और दूसरी बार वो अध्यक्ष बन गए, किसी को कानों कान खबर नहीं हुई। ये वही उन्हीं लोगों से आप सवाल कीजिए कि जेपी नड्डा कैसे वो प्रधान वो अध्यक्ष बन गए BJP के, और कैसे वो दोबारा अध्यक्ष बन गए, क्या उनकी काबिलियत रही, क्या वहाँ पे कोई चुनावी प्रक्रिया हुई, क्या कार्यकर्ताओं से पूछा गया। Congress पार्टी ही इकलौती पार्टी है जहाँ अध्यक्ष पद के लिए भी चुनाव होता है। और इससे कल मैं कई न्यूज़ चैनलों को देख रहा था, कुछ चैनल्स पे मैं भी बैठा हुआ था, तो वहाँ ये चर्चा चल रही थी कि Congress पार्टी में जो इस समय अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ है उसने कहीं ना कहीं संकेत दिए हैं और कहीं ना कहीं वो दबाव बना रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी हो या तमाम जो क्षेत्रीय दल हैं, अरविंद केजरीवाल जी देखिए फिर से संयोजक बन गए। जब से आम आदमी पार्टी का जन्म हुआ है तब से केजरीवाल साहब ही उसके संयोजक हैं, वही उसके सर्वे सर्वा हैं, वहाँ नहीं बदल रहे हैं। कहाँ वो कह रहे थे कि एक आदमी को एक पद देंगे, देखो मुख्यमंत्री भी बने हुए हैं दिल्ली के भी, पंजाब के भी, अब गुजरात में भी मुख्यमंत्री बनना चाह रहे हैं। उनका बस चले तो वो प्रधानमंत्री भी बन जाएं, उनका बस चले तो अमेरिका के राष्ट्रपति भी बन जाएं, उनकी महत्वाकांक्षा नहीं खत्म हो रही। ऐसे ही मोदी जी को देख लीजिए, वन मैन शो है, उनकी पार्टी में सिर्फ दो लोग हैं जो पूरी पार्टी को चला रहे हैं, और पार्टी किन के लिए चल रही है वो चलवाने वाले भी दो लोग हैं, अंबानी जी, अडानी जी। पूरा जो देश का पूरा सिस्टम है, देश की पूरी संपदा है, शासन प्रशासन, आरबीआई, सब अंबानी जी अडानी जी पे लुटाया जा रहा है। और देश की जनता के हाथ क्या लग रहा है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम कहाँ पहुँच गए, एक सौ सातवें पायदान पे। डॉलर के मुकाबले रुपया कहाँ पहुँच गया है, सर्वविदित है। रुपया न्यूनतम स्तर पे बयासी भी क्रॉस हो गया है, लेकिन इस पे ना तो वित्त मंत्री जी बात करना चाह रहे हैं, ना इस पे प्रधानमंत्री जी बात करना चाह रहे हैं।
वित्त मंत्री ने तो अपना बयान दे दिया इस पर।
हाँ, वित्त मंत्री जी का भी बयान पूरी जनता ने देखा, उन्होंने किस तरीके से मैं अपना मजाक उड़वाया वो भी पूरी जनता देख रही है। भाई वित्त मंत्री जी का भी, भाई पूरी जो BJP है, हालांकि ये बात नहीं कहनी चाहिए, वो एक महिला चेहरा है, अपना माहौल उड़वाने के लिए इन लोगों को पता नहीं क्या मज़ा आता है कि हम अपना मजाक बनवाएं। भाई तर्क के साथ आप बात कीजिए ना कि जब भाई रुपया गिर रहा है तो गिर रहा है, उस पर काम कीजिए आप। आप क्या कह रहे हैं साहब रुपया नहीं गिर रहा जी, डॉलर मजबूत हो रहा है। ये तो बात तो वही हो गई कि टाइटैनिक नहीं डूबा जी, वो तो जल स्तर बढ़ गया था इसलिए टाइटैनिक के अंदर पानी चला गया। वो मतलब कान कैसे भी पकड़ लो, वो बात तो वही है ना। तो इस तरह की जो बचकानी काम है और बचकानी बातें हैं, ये BJP के लोग ही कर सकते हैं।
अच्छा, हम Congress पे आते हैं क्योंकि Congress पिछले कई चुनाव हम लोगों ने देखा हारी दो हज़ार चौदह के दो हज़ार चौदह के बाद से अगर हम देखें, जहाँ सरकार बनी भी वहाँ भी कई राज्यों में पाँच साल सरकार चली नहीं।
जी।
अब हम लोग देख रहे हैं कि जो डिफेमिंग Rahul Gandhi की की गई थी वो काफ़ी, उसमें काफ़ी सुधार आया है पिछले कुछ सालों में। अब भारत जोड़ो यात्रा चल रही है तो उसके बाद भी काफ़ी सुधार हम Rahul Gandhi की छवि में देख रहे हैं। और अब दूसरी तरफ खड़गे का नया अध्यक्ष नियुक्त होना, गांधी परिवार से हट के एक नया अध्यक्ष आना, जो कि एक सवाल खड़ा उठता था कि नेपोटिज्म का और परिवारवाद का, वो सवाल ख़त्म होने वाला है। तो इससे क्या फ़ायदे होंगे? और अगले चुनाव अभी राज गुजरात और हिमाचल में चुनाव है, उसके बाद तीन राज, बड़े राज्यों में चुनाव है, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में, और 2024 की तैयारी सभी लोग कर ही रहे हैं।
कर्नाटक में भी चुनाव है। देखिए ऐसा है, मैं थोड़ा सा समय लूँगा इसमें। इस देश में दो तरह की विचारधाराएं हैं। एक गांधीवादी विचारधारा जिसमें उदारता है, सत्य है, अहिंसा है, लोगों को जोड़ना है, गरीब तबके, शोषित तबके, वंचित तबके के लिए काम करना है। दूसरी है गोडसे वाली विचारधारा जो कट्टरपंथ को बढ़ावा देती है, देश में सांप्रदायिकता को बढ़ावा देती है, कैपिटलिज्म को बढ़ावा देती है, सामंतवाद को बढ़ावा देती है, पूंजीवाद को बढ़ावा देती है, भेदभाव को बढ़ावा देती है, नफरत को बढ़ावा देती है। तो तकरीबन तकरीबन 50-55 साल देश ने एक विचारधारा को जिया, गांधीवादी विचारधारा को, और देश की जनता को और कहीं ना कहीं मीडिया को और तमाम लोगों को ये लगने लग गया कि नहीं साहब Congress तो ठीक नहीं है। तो अब दूसरी विचारधारा बचती है। अब उस विचारधारा को देश की जनता ने समय दिया। देश की जनता को लगा जिस तरीके से उस समय जुमलेबाजी हुई तो देश की जनता को ये लगा कि शायद ये जो दूसरी विचारधारा के लोग हैं ये अच्छा काम करेंगे। तकरीबन तकरीबन नौ साल होने जा रहे हैं, साढ़े आठ साल से ज़्यादा का समय हो गया है। अब गाहे बगाए आप कहीं भी चर्चा कर लीजिए, ऑफ दी कैमरा आप किसी भी व्यक्ति से चर्चा कर लीजिए, ऑन कैमरा हो सकता है वो बोलने में झिझके। इवन BJP के लीडर्स भी ये कह रहे हैं कि Congress ही ठीक थी, Congress सबको साथ लेके चलती थी, Congress सामूहिक विकास की बात करती थी, Congress पूंजीवाद की बात नहीं करती थी। Congress जो ताकत है, ताकत का समान वितरण करती थी, जैसे कहते हैं ना पावर का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन। लेकिन BJP क्या कर रही है? BJP ताकत का केंद्रीकरण कर रही है। BJP ताकत को सिर्फ एक जगह रख रही है और बाकी लोगों के पास जो देश के साधन है, संसाधन है, उनका विकेंद्रीकरण किया जा रहा है। उन लोगों से वो चीज़ें, मूलभूत सुविधाएँ हटाई जा रही हैं। कुल मिला जुला के हम कहें कि मिडिल क्लास को अगर कमज़ोर करने का काम कोई कर रहा है तो वो BJP कर रही है। अब आप पूछेंगे कैसे? दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे में BJP की सरकार आई, निजीकरण बढ़ा, ठीक है, वाजपेयी जी ने पेंशन ख़त्म कर दी। अब मोदी जी हैं, मोदी जी क्या कर रहे हैं? मोदी जी नौकरियां ख़त्म कर रहे हैं धीरे धीरे। अब सरकारी नौकरियों की कोई बात नहीं करता, ठीक है। अब जो मिडिल क्लास था, जो छोटे छोटे उद्योगपति थे, छोटे छोटे जो पूंजीपति थे, जो पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख, पचास लाख का काम करते थे, जो कमाई करते थे, उनको धीरे धीरे ख़त्म करने का काम किया जा रहा है। अगर BJP अपने मंसूबे में कामयाब रही, आरएसएस अपने मंसूबे में कामयाब रही, तो आप निश्चिंत रहिए, आने वाले दस साल के बाद देश में जो मिडिल क्लास, जो Congress ने बनाया था, लोग कहते हैं ना देश, जो आज की युवा पीढ़ी कहती है Congress ने क्या किया है, Congress ने मिडिल क्लास बनाया, Congress ने गरीब बच्चे को शिक्षा का अधिकार दिया, Congress ने गरीब बच्चे को सरकारी नौकरी का अधिकार दिया, गरीब बच्चा आईएएस बनता है, देश की प्रशासनिक सेवा में जाता है, गरीब बच्चा पायलट बनता है, तो ये सब Congress की देन है। अब BJP क्या कर रही है? शिक्षा के अधिकार को गरीब लोगों से छीन रही है, शिक्षा महंगी कर रही है, चिकित्सा महंगी कर रही है। तो ये मिडिल क्लास को कुल मिला जुला के चोट पहुंचाने का काम कर रहे हैं। और अब जो आपका दूसरा सवाल था राहुल जी का, निश्चित तौर पे जब इस तरह की यात्राएं होती हैं, कोई भी बड़ा लीडर होता है, बड़ा लीडर तब बड़ा बनता है और तब उसकी इमेज अच्छे से निखर के आती है जब वो जनता के बीच में रहता है और निरंतर जनता से संवाद करता है। कहीं ना कहीं मीडिया कह लो या फिर BJP IT cell कह लो, ये Rahul Gandhi जी की जो छवि थी, इमेज थी, इनको धूमिल करने का काम कर रहे थे। लोग कह रहे थे कि राहुल जी क्लास लीडर हैं, लेकिन अभी तो सिर्फ एक महीना हुआ है, यात्रा तो पाँच महीने चलेगी। एक महीने में ही जनता समझ रही है, क्योंकि अब मीडिया वहाँ नहीं है, अब वहाँ सिर्फ जनता है और राहुल जी है, और जनता समझ रही है अब कि राहुल जी वाकई गरीब, मजदूर, किसान, आम आदमी के लिए सोचते हैं, उनके लिए काम करना चाहते हैं। और राहुल जी जहाँ भी लोगों से मिलते हैं अपनी बात नहीं कहते, उनकी बात सुनते हैं, उनका दर्द सुनते हैं, उनकी समस्याएं सुनते हैं और उन समस्याओं को कैसे हल किया जाए उस पे विचार कर रहे हैं, उस पे उनका काम चल रहा है। और तमाम आपने वीडियो भी देखे होंगे कैसी मूसलाधार बारिश में भी राहुल जी की जो भाषण था वो निरंतर चलता रहा। और तमाम इस तरह की छोटी-मोटी घटनाएं जो चल रही हैं और आगे भी चलती रहेंगी। मीडिया ने वो भी देखा कैसे सोनिया जी पदयात्रा में आ रही थी और राहुल जी ने उनको कार में बिठाया, मतलब एक अच्छे पुत्र होने का भी फर्ज अदा किया। हालांकि प्रधानमंत्री जी इस काम में असफल रहे। प्रधानमंत्री जी ने अपनी आदरणीय माता जी का प्रचार करवाया, कि भाई मेरी माँ जो है लाइन में लगी। एक निकम्मा पुत्र ही ऐसा कर सकता है, वो भी प्रधानमंत्री की माँ को लाइन में लगने की क्या ज़रूरत है? जनता को मूर्ख समझा है क्या साहब? जनता चीज़ों को समझती है। बस ये था कि आपका पद था, आपके पद की गरिमा की वजह से जनता कुछ नहीं बोल रही थी। अब आप उस पद की गरिमा को खो चुके हैं, अब जनता मुखर होके बोलती है। 2014 से 19 के बीच में थोड़ा बहुत जनता में शर्म था, कुछ झिझक थी, अब वो झिझक मोदी जी ने खोली है। किसान आंदोलन में आपने देख ही लिया मोदी जी कैसे पूरी देश के किसानों से माफ़ी मांग चुके हैं। अब चुनाव आने दीजिए, 2024 से पहले मोदी जी के कई बार विधवा विलाप आपको देखने को मिलेंगे और कई जगह कई मंचों पे ये देखना, कहीं दलित भाइयों से माफ़ी मांगेंगे, कहीं मजदूरों से माफ़ी मांगेंगे, कहीं महिलाओं से माफ़ी मांगेंगे, लेकिन इनकी ड्रामेबाजियाँ अब नहीं चलेंगी।
सर, एक आखिरी सवाल है कि सवाल उठना शुरू हो चुके हैं कि खड़गे जब नॉमिनेशन देने आए अपना नाम के लिए, उसी समय तय हो गया था कि इन्हीं को अध्यक्ष बनना है। क्या वही जो आरोप पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह पर लगते आए हैं कि सोनिया जी की कठपुतली थे और उन्हीं के इशारों पर सारा काम मनमोहन सिंह जी ने किया, वही आरोप अब इन पे भी लगना शुरू हो रहे हैं कि गांधी परिवार के इशारों पे ही ये भी काम करेंगे।
देखो साहब, एक गाना याद आ रहा है, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। पहले BJP IT cell के लोग ये कहते थे जी गांधी गांधी गांधी, Sonia Gandhi बन गई, अब Rahul Gandhi को बना दिया। अब साहब जब गांधी परिवार ने साफ मना कर दिया कि मैं अध्यक्ष, हम लोगों की कोई दिलचस्पी नहीं है अध्यक्ष पद में, अब नॉन गांधी अध्यक्ष बनेगा। तीन चार नाम आए जिसमें से बाकी लोगों ने नाम या तो वापस ले लिए या नामांकन रद्द कर लिया। दिग्विजय जी का भी नाम था, दिग्विजय जी ने वापस ले लिया, गहलोत साहब ने भी वापस ले लिया, एक त्रिपाठी जी थे उनका नामांकन रद्द हो गया था। दो प्रत्याशी बचे थे, एक तो Shashi Tharoor साहब थे, दूसरे खड़गे साहब थे। जब दो व्यक्ति मैदान में हैं तो निश्चित तौर पे एक व्यक्ति जीतेगा। और आप तुलनात्मक अध्ययन कर लीजिए थरूर साहब और खड़गे साहब के बीच में, काबिलियत देख लीजिए उनकी, उनका टैलेंट देख लीजिए, उनका जनसंवाद देख लीजिए, तो निश्चित तौर पे खड़गे साहब जो है हर मामले में Shashi Tharoor साहब से बीस साबित होते हैं। उम्र हो, तजुर्बा हो, संघर्ष हो, हर चीज़ में। तो ये तो ऑब्वियस है कि जो ज़्यादा तजुर्बेकार व्यक्ति होगा, जो ज़्यादा काबिल व्यक्ति होगा, तो उसी को अध्यक्ष बनाया जाएगा। और ये अध्यक्ष कहीं नामित नहीं हुआ है, अध्यक्ष निर्वाचित हुआ है। लगभग अट्ठानवे सौ पीसीसी डेलीगेट्स थे जिन्होंने पूरे देश भर से वोट दिया है। गांधी जी, गांधी परिवार के कहने से एक व्यक्ति वोट दे देगा, दस व्यक्ति वोट दे देंगे, पूरे देश की जनता, पूरे देश के Congress पार्टी के लीडर्स उनके कहने से वोट नहीं देंगे। आम आदमी जिसको ठीक समझता है उसी को वोट देता है। अगर इतनी गांधी परिवार की बात होती तो मोदी जी क्यों सत्ता में आते?
तो ये तो बिल्कुल बचकानी और बेमानी बातें हैं। इन बातों पे ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। ये BJP की खिसियाहट है, बौखलाहट है और IT cell का ये काम है, उनको उनका काम करने दीजिए। कहते हैं ना वो खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो अब इनके पास खंबा नोचने के अलावा कुछ नहीं है।
नहीं, वो क्यों खिसे आएँगे, वो तो सत्ता में है नौ नौ साल से।
और जो नहीं, फिर भी खिसिया रहे हैं, यही तो मज़े की बात है। वो सत्ता में है, शासन साधन संसाधन शासन प्रशासन सब उनके पास है, फिर भी वो खिसिया रहे हैं। क्यों खिसिया रहे हैं? क्योंकि अब उन्हें टांग खींचने का मौका नहीं मिल रहा। पहले वो राहुल जी और सोनिया जी पे ब्लेम करते थे, अभी एक दलित प्रधानमंत्री बन गया है, वो अध्यक्ष बन गया है, तो अब उस पर ब्लेम कर रहे हैं कि साहब चाबी दस जनपद पे रहेगी। तो कहने वाले कहते हैं, उनको कहने दीजिए। मोदी जी का भी पूरी जनता को पता है, वही बात है ना, वो पहला पत्थर वो मारे जिसने पाप ना किए और जो पापी ना हो, ठीक है। अपने खुद के घर तो शीशे के हैं और दूसरों के यहाँ पत्थर फेंकने का काम कर रहे हैं। खुद तो अंबानी अडानी के इशारों पे चलने वाले प्रधानमंत्री जी हमारे, आरएसएस के मोहन भागवत के कठपुतली प्रधानमंत्री जी हमारे, वो हमें सदाचार का पाठ पढ़ा रहे हैं कि खड़गे साहब किसके इशारे पे चलेंगे, खड़गे साहब उसके इशारे पे चलें। खड़गे साहब बहुत समझदार व्यक्ति हैं, संगठन की उन्होंने बहुत राजनीति की है, निश्चित तौर पे मजबूत होगी।
Congress मजबूत होगी।
इसी वजह से ये डर रहे हैं कि एक काबिल व्यक्ति अध्यक्ष बन रहा है और Rahul Gandhi जी अब अध्यक्ष पद से हट चुके हैं, Rahul Gandhi जी अब केंद्र बिंदु नहीं है, तो अब वो किसे टारगेट करेंगे, तो इसलिए उनकी खिसियाहट बौखलाहट देखने में आ रही है।
अच्छा, थोड़े कम शब्दों में जवाब देना क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो गई है, क्योंकि इससे पहले नीतीश कुमार कई विपक्षी दलों से मिल चुके, Sonia Gandhi से भी मिले और Rahul Gandhi के जाने से पहले Rahul Gandhi से भी मिल चुके थे। क्या 24 की तैयारियों में अब सबको साथ में लाए लाने की कोशिश होगी Congress की?
देखिए, समान विचारधारा के जितने दल हैं जो देश की जनता के लिए चाहते हैं कि सांप्रदायिकता, कैपिटलिज्म, मनुवाद, इन चीज़ों को राजनीति से उखाड़ फेंका जाए, सिर्फ देश की जनता के लिए पूरी शिद्दत से काम किया जाए, तो ऐसे दलों को हम साथ में लेके चुनाव लड़ेंगे। निश्चित तौर पे हमारे सामने जो पार्टी है, ये लोग राजनीति के न्यूनतम स्तर पे हैं, ये लोग सत्ता के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। तो हमें भी जो क्षेत्रीय दल हैं, तो ऐसे क्षेत्रीय दलों के साथ हम गठबंधन करेंगे और चुनाव के लिए जो रणनीति है वो सीडब्ल्यूसी के लोग और जो आला अधिकारी हैं वो लोग इस पे रणनीति बनाएंगे। लेकिन मेरे हिसाब से जो समान विचारधारा के लोग हैं, जो कट्टरपंथ को बढ़ावा नहीं देते हैं, तो उनके साथ Congress पार्टी निश्चित तौर पे उनके साथ काम करेगी और सांप्रदायिक ताकतों को और जो देश को तोड़ने वाली ताकतें हैं, ख़ास तौर से BJP जैसी पार्टी, तो इनको हम हटाने के लिए हर भरसक प्रयास करेंगे।
क्योंकि ये सवाल इसलिए भी है क्योंकि इससे पहले नीतीश कुमार ने कोशिश करी, शरद पवार ने भी काफ़ी कोशिश करी, नीतीश कुमार लगातार कई लोगों से मिल रहे हैं, उससे पहले ममता ने ममता बनर्जी ने भी कोशिश करी थी। Congress कोई पहल नहीं कर रही है।
नहीं, Congress तो पहल कर ही रही है। Congress ने तो उपराष्ट्रपति पद के लिए भी पहल की थी, लेकिन उसमें फिर ममता जी पीछे हो गई थी। Congress पूरी तरीके से तैयार है और Congress की ही पहल है जो नीतीश जी मुख्यमंत्री हैं।
नीतीश जी ने सोनिया जी को फ़ोन किया था। सोनिया जी ने बोला कि भाई आप राहुल जी से बात कर लीजिए। राहुल जी और तेजस्वी जी की बात हुई और नीतीश जी मुख्यमंत्री बन गए। Congress हमेशा सपोर्ट करती है। Congress ने हमेशा क्षेत्रीय दलों को साथ लिया है, क्षेत्रीय दलों को हमेशा सपोर्ट किया है समय आने आने पे, लेकिन क्षेत्रीय दलों को कभी कमज़ोर करने का काम नहीं किया है। शिवसेना इसका उदाहरण है। शिवसेना को BJP ने ख़त्म किया है, जबकि शिवसेना को Congress ने सपोर्ट किया, जबकि विचारधाराएं अलग हैं, फिर भी सपोर्ट किया। इसलिए सपोर्ट किया कि क्षेत्रीय दल मजबूत रहे। क्षेत्रीय दलों का मजबूत होना देश के लोकतंत्र के लिए, आम जनता के लिए और संविधान के लिए बहुत ज़रूरी है।
जी सर, बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ doctor Arunesh Yadav, OBC department Congress के नेशनल स्पोक्स पर्सन हैं। तो काफ़ी मुद्दों पर बात हुई, आने वाले चुनाव पर भी बात हुई और क्या अब बदलाव Congress पार्टी में कितने बदलाव आए उनकी एक तरफ मैं बात कर रहा हूँ बार बार भारत जोड़ो यात्रा की Congress Rahul Gandhi की अगुवाई में जो चल रही है, उसके बाद अब Congress को नया अध्यक्ष मिलना, फुल टाइम अध्यक्ष मिलना, Congress की कितनी मजबूती आएगी। दो साल चुनाव को रहते हैं, लोकसभा चुनाव, उसके बीच में कई चुनाव बड़े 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 प्रदेशों में हैं, तो क्या नतीजे उन चुनाव में आएंगे, क्या अध्यक्ष बनने का कितना फ़ायदा होगा, ये आने वाले समय पर चलेगा। फिलहाल ये वीडियो मैं ख़त्म कर रहा हूँ, आप लोगों से मुलाकात होगी अगली वीडियो में किसी और जगह से कुछ और लोगों के साथ। तो जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे The Tsunami. नमस्कार, खुश रहें, स्वस्थ रहें।